धातु और अधातु के रासायनिक गुण, chemical properties of metals and non metals. Oxygen के साथ अगर हम अभिक्रिया करेंगे धातु और अधातु को तो क्या होगा? जल के साथ अभिक्रिया, अम्ल के साथ अभिक्रिया, क्षार के साथ अभिक्रिया। चलिए एक एक करके समझते हैं कि आखिर होता क्या है। ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया, धातु। धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर धात्विक ऑक्साइड बनाती है। धातु प्लस ऑक्सीजन बराबर धात्विक ऑक्साइड, धातु प्लस ऑक्सीजन बराबर धात्विक ऑक्साइड। तो एम जी यानी मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन, ये दोनों जैसे ही आपस में मिलते हैं क्या बनते हैं? Magnesium oxide. N A plus O two, sodium plus oxygen, ये दोनों आपस में मिलते हैं तो क्या बनते हैं? Sodium oxide. Calcium plus oxygen, calcium oxide. लोहा प्लस ऑक्सीजन, लौह ऑक्साइड। ठीक है, तो धातु के साथ ऑक्सीजन मिलेगा तो वो धात्विक ऑक्साइड बन जाती है। ठीक है, याद रखें। नोट वन, कुछ धातुएं जैसे सोडियम, पोटेशियम, ऑक्सीजन और पानी के साथ, ऑक्सीजन और जल के साथ बहुत ही जल्द अभिक्रिया करते हैं। सोडियम प्लस ऑक्सीजन मिलकर क्या बनाएंगे? सोडियम ऑक्साइड। ठीक है, नंबर टू, कुछ धातुएं जैसे लोहा, एल्यूमिनियम एवं मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ धीमी गति से अभिक्रिया करती है। F E plus O two, लोहा प्लस ऑक्सीजन बराबर लौह ऑक्साइड। ठीक है, M G plus oxygen, magnesium plus oxygen बराबर मैग्नीशियम ऑक्साइड। ठीक है, नंबर थ्री, कुछ धातु जैसे तांबा ऑक्सीजन के साथ तभी अभिक्रिया करती है जब इसे बहुत गर्म किया जाता है। नंबर फोर, चांदी और सोना आसानी से ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करती है। नंबर फाइव, लोहा, तांबा, जस्ता कुछ ऐसे धातु हैं जो बहुत लंबे समय तक नमी युक्त वायु के संपर्क में रहे तो जंग लग जाता है और धातु से ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाती है। सामान्यतः धात्विक ऑक्साइड क्षार प्रकृति के होते हैं। ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया अधातु। अधातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर अधात्विक ऑक्साइड बनाती है। अधात्विक ऑक्साइड यानी उदासीन ऑक्साइड या अम्लीय ऑक्साइड कह सकते हैं। सामान्यतः अधात्विक ऑक्साइड अम्लीय प्रकृति की होती है। ठीक है, अब समझते हैं जल के साथ अभिक्रिया। धातु प्लस जल जैसे ही आपस में अभिक्रिया करते हैं तो धात्विक ऑक्साइड या यूं कहिए तो धात्विक हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है। जल के साथ अभिक्रिया N A plus H two O, sodium plus जल जैसे ही अभिक्रिया करते हैं तो N A O H plus H two, sodium hydroxide plus hydrogen gas उत्पन्न करती है। याद रखिएगा, सोडियम धातु जो है बहुत तेजी से जल और ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करती है। अभिक्रिया में बहुत ऊष्मा उत्पन्न होती है, इसलिए इसे मिट्टी के तेल में रखा जाता है।
कुछ अन्य धातु ऐसा नहीं करते। उदाहरण के लिए आयरन यह जल में धीमी गति से अभिक्रिया करती है। सामान्यतः धातु जल से अभिक्रिया नहीं करते हैं, परंतु यह वायु में बहुत सक्रिय हो जाते हैं। इस प्रकार के अधातु को जल में रखा जाता है। फास्फोरस एक बहुत सक्रिय धातु है जो वायु में खुला रखने पर आग पकड़ लेता है। अब समझते हैं अम्ल के साथ अभिक्रिया। धातु प्लस अम्ल, याद रखिएगा इसमें जो अम्ल यूज होगा वो होगा तनु अम्ल। तनु अम्ल कहने का मतलब ये है कि अम्ल का मात्रा कम हो और पानी का मात्रा ज़्यादा हो, तब उसको क्या कहा जाता है, तनु अम्ल। ठीक है, तो इसमें जो अम्ल यूज होगा क्या होगा, तनु अम्ल यूज होगा। ठीक है, तो धातु प्लस अम्ल जब ये आपस में अभिक्रिया करेंगे तो धात्विक लवण बनता है और फिर हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होता है। याद रखें, कुछ धातुएं जैसे सोडियम एवं मैग्नीशियम तनु अम्ल के साथ तेजी से अभिक्रिया करती है। जैसे यहाँ देखिए Na यानी सोडियम और HCl hydrochloric अम्ल जब आपस में अभिक्रिया करते हैं तो सोडियम क्लोराइड बनाते हैं। ठीक है, और साथ ही हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं। इसके बाद देखिए Mg यानी मैग्नीशियम प्लस हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ये दोनों जैसे अभिक्रिया करते हैं तो मैग्नीशियम क्लोराइड बनता है और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होता है। याद रखिएगा, कुछ धातु जैसे जस्ता एवं लोहा अम्ल के साथ मध्यम गति से अभिक्रिया करती है। Zn यानी zinc two H C L hydrochloric अम्ल Z N C L two zinc chloride plus hydrogen ये उत्पन्न करती है। और ये भी याद रखें, कुछ धातु जैसे में टीन एवं लेड अम्ल के साथ मंद गति से, एकदम धीमी गति से अभिक्रिया करते हैं। कुछ धातु सोना, चांदी, तांबा आदि अम्ल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है। अभी अभी हमने पढ़ा धातु अम्ल के साथ अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है जो पॉप ध्वनि के साथ जलती है। कॉपर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से गर्म करने पर भी अभिक्रिया नहीं करता है, परंतु सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया कर लेता है। और अधातु जो है सामान्यतः अम्ल से अभिक्रिया नहीं करते हैं। लास्ट पॉइंट है क्षार के साथ अभिक्रिया। धातु प्लस क्षार साथ में अभिक्रिया कर लवण तथा हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं। Z N zinc N A O H sodium hydroxide जब ये आपस में अभिक्रिया करते हैं तो sodium zincate plus hydrogen gas उत्पन्न करती है। और अधातु भी क्षार के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं। मुझे आशा है कि जो कुछ भी बताया हूँ आसानी से समझ आ गई होगी। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।